प्रेमी यूगल जोड़े की अब सेंडिस कमपाउंड में खैर नहीं क्योंकि चारोतरब घूम रही है थपड़बाज महिला पुलीस कर्मी जीहां भागलपूर की सेंडिस कमपाउंड से एक बीडियो सामने आया है जहां यूगल जोड़ी पार्क के अंदर बैट कर बात कर रहे थे इस दोरान तिलकामांजी थाने की पुलीस पहुँची जैसे ही प्रेमी यूगल जोड़ी ने पुलीस को आते देखा दोनों वहां से तेजी से दोड़ कर भागने लगे इस दोरान महिला पुलीस करमी ने यूपती को पकड़ लिया और जम कर ठपड़ चलाने शुरू कर दिये जब तक वो कुछ बता थी तब तक यूपती को महिला पुलीस करमी दो-चार ठपड़ लगा चुके थी फिर दोनों से पूछ ता पूछताच के दुरान पता चला दोनों आपस में दोस्त थे जिसके बाद उन्हें छोड़ दिया गया अब सवाल यह उठता है कि महिला पूलीस कर्मियों को इस तरह बिना कुछ जाने समझे क्या यूपती को सरे आम सब के बीच थपड़ मारना उचित है क्या इस पर कोई कान लागून नहीं होता पीडी के चिठा काटने वाले जगह पर हंगामा किया महिलाओं का कहना है कि अस्पतार प्रसासन के दुरा जहां महिलाओं की लाइन रहती है वहां महिला गाड ना देकर प्रूस गाड दे दिया गया है जिससे रोज महिलाओं की तकरार होती रहती है वह इसको लिकर अस्प अब जाड़ तामना जिन्ते से तामना ताजन साइब तेरे पास सक्ती थाएगो उसके वाद मेरे पास पैसाता पजास दार भागलपूर के ट्योपी बाइपास थानाचतर के खिरी बांद गाउं में आंगन बाली पढ़ने गई पांच वर्सिय नहरा परवीन लापता हो गई थी जिसका सब गाउं के ही तालाब से परिजनों ने बरा मत किया प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतिका आंगन बाली पढ़ने के लिए गई थी लेकिन देर साम के बाद भी वापस नहीं लोटी जिसके बाद परिजनों ने काफी खोजबीन की लेकिन कहीं कोई अतापता नहीं चला जिसके बाद परिजनों ने आसंका जताए कि घर के बगल में बने तालाब में कहीं वो डूब तो नहीं गई जिसके बाद घटना की जानकारी पुलीस वर अंचलतिकारी को दिया गया लेकिन जगदीस पुल अंचलतिकारी का मॉबाइल बंध था परजिनों ने दस जार दूपिये दे कर प्राइवेट गोता खाउर को बुलाया और तालाब से बच्ची का सब निकलवाया मिर्टिक के पिता गुलफरान आलम ने बताया कि वो ओटो चला कर अपने घर का भरन पोसन करते हैं मिर्टिका एक भाई एक बहन है मिर्टिका के मुह पर जखम का निसान देक परिजन बोले कि मचली नोचकर खा गया होगा वहीं परिजनो ने बताया कि मंगलवार की दोपर तीन बजे ही बच्ची तलाब में गिरी होगी जिसके बाद उसको मचली वा अन्य जानवरों ने खा लिया होगा सुबह सब को निकाला गया देखा गया कि मुह पर जखम के निसान है इसके बाद परिजनो ने सब को बाहर निकाल कर घटना की जानकारी पूलीस को दी इदर घटना की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुँची पूलीस ने मामले की छान भीन सुरू कर दी मुआबजे की मांग को लेकर भागलपूर जगदिसपूर मुख्यमार को परिजनो वह स्थानिय लोगों ने जाम कर दिया और मुआबजे की मांग को लेकर जम कर प्रदर संकिया मिर्तक के पिताय कहना है कि अपने स्वार्थ के लिए लोगों ने मिट्टी निकाल कर तलाब बना लिया है उस लाके के सैकड़ो बच्चे खेलने के लिए जाते हैं तलाब बनाया गया है लेकिन उसकी घेरा बंदी नहीं हुए है जिससे आए दिन वहाँ पर हादसा होता रहता है इधर लोगों ने बताया कि साफ दोर पर लाब परवाई है मौके पर पहुँचे पुलिस ने घंटो बाद परिजनों को समझा बुझा कर मामला सांथ कराया उधर रूड जाम होने के कारण पांच किलो मीटर तक लंबी जाम लग गए जिसको छोडाने में पुलिस ने काफी मसकत किया कि खेलती होगी की द्रूम नाई जाने मेरे बेगा पुलिव पोखार में चली गई है कि अपलोगको कम पताचला कि पोखार में उड़े मेगा देखो आदमीसा बताच्वाने पोखार में ने गुसा होगा ए jam कितनी बड़ी थी कितनी बड़ी कितनी बड़ी थी नाम क्या था वे बाक स kuv उसका चोटी लड़की खरकैंब में खोका है बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरत रही रोता है रोने में देर हो जाता है ऐससे बने मिस च्छतिकर्ण स्थ हो जाता है और उसके बच्चनें की श्मावना कम हो जाती है और यदी बचा तो भविस्व में उसमें बिकलांगता की समस्या आती है जिसे CP कहते हैं जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और जिन्दगी भर बच्चा बिकलांगता से जूद सकता है ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थिरेपी का सहरा लिया जाता है जन से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थिरेपी दिया जाए तो उसका CP की समस्या कम होती है और बचने के भी संभावना बढ़ती है पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के सने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में यह मशीन उपलब्द है कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिलंब हो गया तो आप सने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में जरू संपर करें भागलपूर का 25 हजार का इनामी सूची में सामिल कुख्यात अपराधी बीरु मंडल को भागलपूर पुलिस ने जहारकन राज के गुड़ा से गिरहफतार कर लिया भागलपूर जिला अंतरगत 15 अगस 2018 को लोधिपूर थाना अंतरगत पांच वर्सिय बच्चा रवी किसन का अपरहन कर 3 लाख रूपय की फिरुति की मांग की गई थी इस संबंध में लोधिपूर थाने में केस दर्ज किया गया था बच्चे की सकुसल बरामदगी की गई थी किन्तो अपराधी की गिरहफतारी नहीं हो सकी थी इस कांड की गंभीरता को देखते वे कुख्यात अपराधी वीरु मंडल पर 25,000 रूपय इनाम रखा गया था या एक सातिर और सक्रिय किसम का अपराधी है गिरहफतारी के डर से अपना ठिकाना बदलते रहता है गुप्तु सूचना मिलते हैं एक विसेश टीम का गठन कर इस कुख्यात अपराधी को पुलीस ने गिरहफतार कर लिया वहीं सातिर अपराधी का अपराधी की तिहास खंगाला जा रहा है पुलीस ने वीरु मंडल के पास से एक मोबाइल भी जब्त किया है इस चापे मारी के लिए पुलीस अधिच्चक अमीत रंजन की निगरानी में और पुलीस उपाधिच्चक विदी भिवस्ता गौरब कुमार के इन नेथित में चापे मारी कर कुख्यात अपराधी को गिरहफतार किया गया है पुल्पुर जिला अंतरगत ये 25,000 रुपे इनामी अपराधी है बीरू मंडल पिताश शंबू मंडल गुड़ा से इसको गिरहफतार किया गया है तो इसके उपर 2018 में एक केश हुआ था इसमें इसमें बच्चे की 5 साल का एक बच्चा था रवी किशन जिसको मतलब अभारन कर लिया था और उसके उसमें ये फिरौती की मांग की जाने थी तो बच्चे को रिकवर कर लिया गया था और ये पिछले 5 साल से फिरार चल रहा तो इसको कल गिरफतार कर लिया गया है और इसके बार भागलपुर पुलिस के तरफ से 25,000 रुपए का इनाम था इसको टेक्निकल टीम और जो थानदेक्ष लोधीपुर है इन सबकी एक टीम बनाए गई थी जिसका निद्यत्र पुलिस उपादिक्षक लॉइन और कर रहे गौरत और टीम ने अच्छा काम किया टेक्निकल एविडेंस के उसके उपलक्ष पे इसको गोड़ा जिली से बरामत किया गया है और इसके पर टोटल 25,000 का इनाम था इसके पास से एक मोबाइल जो है वो बरामत किया गया है टीम में जो थे वो डिया यू के मुर्लिदर शा व्र., प्रमोष शा और नंतु कुमार लोधीपुर थाना से बच्चन कुमार और अविमन्यआई कुमार सिंग और सिथाया शिवम कुमार डियाइओ से शिवा illustri Akumar बोट से अधार थान देख्या है इसमंदी इस फुरे उपरेशन में काफ़े अच्छा आपरेशन था और ये पिशले 5 साल से यहां से पराड चल रहा था और इसने एक ज़़ाई भागलपूर जिले के नाथनगर मदुसूदनपूर थानाचतर के रागोपूर टीकर मदुविद्याला में सिच्छकों पर बच्चों के साथ मारपीट का रोप लगा कर अभिभाबकों ने जम कर हंगा मामला बढ़ता देख सिच्छकों ने घायल के परजनों को 500 रूपय इलाज करने के लिए ताकि मामला सान्थ हो लेकिन परिजन नहीं माने सिच्छकों ने बताया कि छात्रा काजल का हाथ पहले से ही तूटा हुआ था हलाकि घायल के परिजन छात्रों पर मारपीच करने का रोप लगा रहे हैं मुखिया जियोती कुमारी ने बताया कि एक छात्रा काजल कुमारी का हाथ सिच्छकों ने तोड़ दिया है जिसके बाद जब हम लोगी स्कूल पहुँचे तो वो लोग मामले को सांथ करवाने के लिए काजल की परिजनों को 500 रूपया दे कर कहा कि इल गामा किया घायल छात्रा काजल कुमारी ने बताया कि पढ़ाई के दुरान एक सिच्छक पिटना सुरू कर दिये जिससे मेरा हाथ तूट गया घटना को लेकर इस मामले पर प्रधाचार कुछ भी बोलने से इंकार कर रहे हैं पंचायत के मुखिया जियोती कुमारी ने प् लगाया है उनने का कि एक महिना पहले प्रधाचार 14 मध्यान भोजन की 19 बुरा चावल को बेच दिया गया लोगों ने इसकी जानकारी मुखिया जियोती कुमारी को दी थी इसके बाद नोने बिभाग में लिखकर वरी अधिकारी को घटना की जानकारी दी है उन्हें उनने कि मेरा बेटी का हूंप तोर दिया अच्छा तर के द्वारा कहा जा रहा है कि पहले से तुटा हुआ था हां पैले अगभार यही स्कुलियम तरह सर कौन तोरह था ता अगला ख्यावी घटना हो गया था प्रिंस्पल तोरह है कौन तोरह है सार क्या आप तुरिस्त्मा तरह अच्छा का बच्चा का हां तूटा है और बच्ची आई थी उसकी माता पिता की देखिए मास्टर साहब के दोवारा है बच्ची को गिरा के मारने के करम में बच्ची का हां टूट गया है तो चुकि कर मैं ब्लॉक में थी तो नहीं आ सकी यहां ज़रूरी काम था तो अज आते हैं तो हमने परकंड से भी अधिकारी को सुचना दिय उनके गौरव जी आये हुए हैं और हमने अपने अस्तर से आकर के ग्रामीनों का समस्या सुना तो ग्रामीनों का जो भी कहना है कि जब से यह हेड मास्टर आये हैं तब से बहुत ही गंदा बेवार इस सुलका हो गया है पहले से जानते हैं और शुनाई भी उनको नहीं देता है और कोई बात बोलिये तो वह पागलपन का बहाना करते हैं तो ऐसे भी पागल टीचर को स्कूल में रखने के जरूत नहीं है और नियम है कि पांच साल के उपर से बच्ची जो है लड़की किसी भी काम भाई हो कोई भी अगर उसको टच करके शुता है तो वह बैट टचिंग के नाम से होगा कोई भी बड़ी लड़की को पांच सल के ओवर से किसी को नहीं चुना है लड़की को और जो भी अगर लड़की हो लड़का हो उसको सिख्षक को छड़ी से मारना चाहिए और और आने का मेरा मतलब हुआ स्कुल में कि अगर बच्चा गलती किया तो मास्टर मारता है और प्रिंस्पल थे उनका हम लोग दिये हैं बदली करने का यहां से रोज महोल खड़ाब होगा तो बच्चा पढ़ने सकेंगे और अभीबाबक और टीचर में लड़ाई होगा तो का यहीं बच्ची है का जल को मारत मारत है क्वान प्रिंसर मारत है जब लाल दास क्यों मारत कि आपको क्यों को संस्क्रीट परने के लिए नहीं आता है चाहां अच्छा तो और गटना घृत्चा इक काल हुआ था दू बच्के दस था नहीं तो मैदम को जा मुख्या जी को चुनाव जियों जियों नजदीक आते जा रहे हैं तियों तियों मंत्रियों की हलचल लगातार बढ़ती जा रही है। कार के दरा उनसे सवाल किया गया कि विद्याले में किस तरह की कम्या हैं तो मंत्री कुछ भी बताने से इंकार किये। वहीं आने वड़े 2024 की लोकसभा चुनाव को लेकर उनके दरा बताया गया कि एक दो सफता में इंडिया कडवंदन में सीट सेरिंग का कारे संपन हो जाएगा। महीं नितीज कुमार के परधान मंत्री होने की बात पर बताया कि हम लोग तो चाहते हैं कि हमारे मुख्या परधान मंत्री के उम्मीदवार हो लेकिन उनके दरा या सारी बात खारिच कर दे जाती है। हम कल एका एक यहां संथ धुलबज्जा में संथ का सम्मेलन था और उसमें एका एक संथ योगे जी हमको एका एक उठको बेचे नहीं हो गया जब तक मंत्री जी ने आएगा तब तक हमारा जग सफलने होगा। हम एका एक कल तीन बज़े चले उसके जग में धुलबज्जा के लिए और रात फिर 11 बज़े आपके भागन पूर आए। कोई खास बात ने था उसी संथ समागम में हमारे अचाना का हमकिसी काज करता कि जीला अध्यक्ष को भी नहीं खबर किये। लेकिन भाइसी सुपाल जी मिडिया परभारिया इनको एका एक अपने आप पता लगातु उसी दर्वियान में इनसे भी मुलाकात आज हुई और अजी तक यह साथ है। जहां जाएंगे ही साथ रहेंगे। दोजार चुनाव लेकर क्या आप। और इसकूल भी गये थे। इसकूल में निर्शन किये हैं। जो कमी है उसमें सुधार लाएंगे हम। किस तरह की तरूटियां देखी सकते हैं। हम जो देखे हैं उसको अपने आपने सुधार करवाएंगे। कि चुनाव की तैयारी महागठवन धन की एकता चल रही है। और जब यह सीट सेडिंग लगभग में एक हफ्ते का अंदर या दो हफ्ते का अंदर हो जानी चाहिए। और सीट सेडिंग होने के बाद दो हजार चौवीस में बीजेपी सब्ता से बेदख्ल हो जाएगी। आर एसस चीफ आ रहे हैं सर भागलपूर क्या कहेंगे। भागलपूर आ रहे हैं आर एसस के चीफ आ रहे हैं मौन भागबूर। वो दलित एसी हितेशी थ्वर्वे हैं वो अपना काम के लिए आता होगा। ना आर एसस ना बीजेपी एसी एस्टी अति पिश्रा पिश्रा के लिए सोचा हैं ना कभी सोचेगा। बावा सहाथ धीमडा अंबेद करका लिख्या हुआ सन्निधान को परिवातन करने के लिए आता है। इस्टेट बार काउंसिल का चुनाव 25 पदों के लिए आज सांति पुर्ण तरीके से सुभा के 10 बजे से प्रणभ होकर साम के 5 बजे संपन हुआ। इसके दावेदारों में 5 धिवक्ता भागलपूर जिले वर डीबीए भागलपूर से भी थे। इंतजाम किये गए थे, वहीं मतदान केंद्र पर बहारी लोग के परवेश पर भी रोक लगई हुई थी। चुनाव में बाधा उत्पने करने बालों पर कारवाई करने की भी बात कही गई थी। वहीं सभी मतदान केंद्रो पर निगरानी के लिए सीची टीवी कैमरे भी लगे हुए थे। चुनाव की निगरानी और संचालन के लिए निर्वाचन कारियाले पटना की सहायक पताधिकारी असोक कुमार सिन्हा सही थे आठ दस्यों की देखरेख मी यह मतदान सांती पूर्णिस संपन हुआ। बिहार बार कॉंसिल के मेंबर की चुना हो रही है जिसमें 157 कैंडिडेट हैं वो सब मिल करके उसमें से 25 लोगों का सेलेक्शन होगा। 25 लोग चुने जाएंगे उसी 25 में से जो लोग मेंबर बनेंगे वो अपने बार कॉंसिल के चेर्मेन उसी में से एक होंगे वाइस चेर्मेन होंगे यही प्रोसेस है अभी के समय में 157 कंडिडेट उस पद के लिए बिहार बार कॉंसिल के मेंबर पद के लिए चुनाव लगा धाम से मनाई गई इस जैनती पर उनके अनुवाई काफी हरसोलास के साथ एक दूसरे के साथ खुसिया बाटे जैनती सम्हारों पर आसरम को फूलों जहलों से जाया गया था देश बदेश से स्रधालों ने यहां कर प्रवचन भजन किरतन में ही सालिया आसरम में जैनती के मौ पर निसुल्क स्वास्त सिविर भी लगाया गय थे शिविर में बहुत सारे सत्संग प्रेमियों का चीक अफ़ा साथ निसुल्क जाच करने के बाद दवाईया भी वित्रन किया गया वही अकिल भारतिय संतमत सत्संग महासभा के महमंत्री तुब्व परकास ने कहां कि इस सम्हारों में दिल्ली, कोलकाता, नेपाल, बनालस, पंजाब के लावे, देश बिदे से कई अन्याई भागलपूर, महरसी आस्रम में कुपा घाट पहुँचे हैं, या बड़ा है सुखदाई पल है, वहीं सुभा पांच बजे भजन किर्तन के साथ कारिक्रम की सुरुवात कारिक्रम के दुरान महरसी संतिस्वी प्रमहन्ज की जीवन उपदेश पर प्रकाश डाले गए, कारिक्रम में हजारों अनुगाई सामिल हुए कारिक्रम को सफल बनाने में, अखिल भारतिय संतमत सत्संग महासभा के प्रादिकारी और कारकरताओं ने काफी महनत किया, कारि और ये प्रतिवर्ष जो है अखिल भारतिया संत्मर्शत्त्न महासवा के द्वारा हर वर्ष मनाई जाती है बड़ही हर्स और उल्लास के वतावरन में और इसमें दूर पुद राज के छेत्रों से सुदूर दिहात से विहार से विहार के प्रदेश के बाहर के लोग जो सरदानू है वे लोग आते हैं और आज यहां पर जो है सुबह में से आज उनका कार तो इस पर भाद फ्यरी किया गया पर ये सुभाया तरह निकाली गई थी जो सहर के मुख्य मार्गों से घुमते हुए जो फिर आस्रम आई और रात में भी भंडारा था और सुबह में जो है पुस्पान जली की गई है महर्शी जी के पुझी आराध्य देव के और महर्शी संसरी परमाजी महाराज के तेल चित्र पर और अभी आस्तुति प्राथना के साथ उनके जीवन दर्सन पर उनके व्यक्तित और कृतित पर और संत्मत में उनका जो है कितना अहम योगदान है इस बात पर जो है हमारे पुझी सादू सन्यासी और हमारे मुख्य अतित्थी और सा महासभा के सभी संवानित पदादीकारी इस पर प्रकास डालने का काम करेंगे यही आज का मुख के विशा है और यही कार्चक्रम है जितने भी फरनीचर है उसकी रीपियर इंकी गई और साथ ही साथ हम लोगों ने यह प्रन किया कि आज के दिन हम लोग यह स्थापना दिवस रमदिवस के रूप में मनाएंगे आज के कारेकर में अबध कुमार, निरंजन कुमार, अजे कुमार सहीत कई कलब के कारेकरता मौझूद थे हैं, जिसमें हमारे मुख्य कारेकरता जो हैं, आलोक कुमार सर्माजी, निरंजन सर्माजी, अजे सर्माजी, संजे सर्माजी, अवद सर्माजी, सभी ने अच्छा योगदान किया, राजे सर्मा ने भी अच्छा योगदान किया, और कंपनी मेंबर स्री अजीत सर्माजी आ स्रीराम कुमार जी आए जो फेलिकॉल को देखते हैं सभी ने आकर के उत्सा पुर्वक बड़ी सांती प्रिया धंसे यहां पे सरमदान किया